हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं element के बारे में और compound के बारे में। तो element क्या होता है फ्रेंड्स? Element होता है प्योर सबस्टांस, यानी कि जो एकदम प्योर पदार्थ होगा उसी को हम element कहते हैं। जैसे कि ये हमारे पास कॉपर की तार है, तो आपको पता है कि हर कोई चीज एटम से ही मिलकर बनी है, है ना? हर कोई चीज हमारे एटम से ही मिलकर बनी है। और एटम क्या है फ्रेंड्स? ये चीज आपको पता है कि एटम क्या होता है। एटम होता है स्मॉल पार्टिकल, एक बहुत ही छोटा कण होता है। तो अगर आप इस तार में देखोगे, इस कॉपर की तार में देखोगे, तो इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ कॉपर के ही एटम्स मिलेंगे। इसी के चलते हम इसको क्या कहते हैं? प्योर सबस्टांस कहते हैं, या फिर कहिए कि इसको हम क्या बोलते हैं? Element बोलते हैं, ठीक है। लेकिन compound क्या होता है? Compound का मतलब होता है मिक्सचर, ठीक है। तो इसमें आपको कभी भी एक तरह का एटम नहीं मिलेगा इस सबस्टांस में। जैसे कि हमारे पास नाइक्रोम हो गया, ठीक है। सो नाइक्रोम एक एग्जाम्पल है। सो नाइ-, नाइक्रोम क्या है हमारे पास? एक तरह से Compound है, क्योंकि इसमें आपको नाइक्रोम में कभी भी एक तरह के एटम नहीं मिलेंगे। इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स के एटम्स मिलेंगे, जैसे निकल प्लस क्रोमियम यानी नाइक्रोम। तो इसमें क्या होंगे? निकल के भी हमारे पास एटम्स मिलेंगे आपको और क्रोमियम के भी आपको एटम्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये क्या है? एक तरह से हमारा Compound है, ठीक है। और हमारे पीरियोडिक टेबल में element कितने होते हैं आपको पता है फ्रेंड्स? हमारे पीरियोडिक टेबल में 118 elements होते हैं, ठीक है। पीरियोडिक टेबल में हम क्या रखते हैं? Elements को रखते हैं, और इन्हीं elements को एक तरह से डिफरेंट डिफरेंट elements को लेकर हम Compound तैयार करते हैं, या फिर कहिए कि एलॉयज तैयार करते हैं, ठीक है। सो, ये बहुत ही छोटी जानकारी मैंने आपको बताई element and compound के बारे में। सो आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। So thank you very much.